गुद्ध मोरिंग स्टुडेंस विद्याती मित्रों तमने गणा सवाल हो छे पहला तो ए शवाल हो विशे आपने पहला चर्चा करी लईए एसे वनना सिलेबस भी से चर्चा करी लिए जे थी तवे पन थोड़ा क्लियर थी जाओ अने हुँपन थोड़ी क्लियर थी जाओ तमारा कंफ्यूजन थी विद्याति में तुरव आपने चैप्टर भी से ओलरी चर्चा करी गया छे छताय कई दो छू के ऐसे वननी एक्जम मा बराबर छे ऐसे वननी जे एक्जम जे छे एसे वननी एक्जम मा बराबर कया कया टॉपिक आउचे यह आपने चर्चा करी लिए अने वेटेच पन कई दो छू एसे वननी एक्जम मा चैप्टर नमबर वन, चैप्टर नमबर टू, चैप्टर नमबर पोर, आ त्रान चैप्टर तो आवाना चे अने हमा थी एक पन वस्तू जे छे ए एडिट नथी करे लिए बराबर छे एकपण वस्तु एनी अंदर एडिट करे ली ना थी एले आ चे त्राणा त्रोन चैप्टर जे चे तमारे समग्र करवाना छे एमा थी एकपण वस्तु एवी न थी के तमारे एने चोड़ी देवानी छे अने गणा विद्यार्थियों मने एवपण प्रश्णा पूछे छे के आ रवी वारे नी एकजम मा अमारे चैप्टर नाइन करवानू भी छे के के तो विद्यार्थिय मित्रों तमने केतली वार केवानू के रवी वारनी एकजम तो नीत नी एकजम छे नीट मा तो तमने बद्धत टॉपिक आवाना छे तो एक निया एडिट करेली एग्जाम जे छे और कि एडिट करेलो सिलेबस तमने नई पूछाई ओं आगड़ पन लेक्चर मा कही गए चुँ मारा ख्यालती तो मने वे उड लागे छे तमने लोगों कोई द्यांती लेक्चर सांभडता नथी तो आजी संदे नी जे एक्जाम जे छे संदे नी एक्जाम तोटली नीट नी एक्जाम छे तो नीट नी एक्जाम मा तो एडिट करेलो सिलेबस होय जने बराबर छेए एतु कोई होवेती आव़ा प्रश्ट्न पूछे नाइं नीट नी एक्जाम माँ तमारे होल सिलेवस करवानों छे बद्दूज करवानु छे खाली बॉड़ बाबत एक त्रिस टका सिलेवस चे कट करलों छे एक त्रिस टका सिले बस नी पन आपने आजे वानों छे बराबर छे तो जे जे चाल से उंब दूत तमने व्यवस्थित क्यातीच जैस तमें जरापन चिंता ने कहिरा वगर और अने बीजी बदी चर्चा करिया वगर सीधा सीधा ऐसे वन नी एक्जाम नी तैयारी करो तो चैप्टर नबर एक, चैप्टर नबर बे, चैप्टर नबर चार, त्रौन चैप्टर जे छे फर्स उनित ना एमाथी एकपण वस्थि एडिट करवानी न थी, दू जमाचवानू छे, एसे वन नी एक्जाम मा, मार्खु लखाइ दोन तमने, मार्खु पन कई दो, जे थ त्यार बाद प्रक्रण नंबर ब्या जेए छे ए माती चार मार्क नो एक प्रश्ण आउसे औने त्रों मार्क ना प्रश्ण आउसे औने एमसी की तो आवान उच्छे त्यार बाद प्रक्रण नंबर चार जेए छे ए माती ब्या मार्क नो प्रश्ण पुछा से औने त्रों मा युनिटनों कंप्लिट करावी जाओ छू प्लीज उने ज़रत ध्यांती सामबड़ प्रक्रन नंबर एक ज्याओ वो मा प्रजनन ते माती MC की पुछावाना चे अने बे माक ना प्रश्ण पुछा से प्रक्रन नंबर बे जे छे एमाती चार माक नो प्रश्ण पुछा से त्रण माक नो प्रश्ण पुछा से अने MC की पुछा से त्यार बाद प्राजननिक स्वास्थे जे छे ए माथी 2 माक नो प्रश्ण पुछा से अने 3 माक नो प्रश्ण पुछा से अने MC की पुछा से बराबर छे clear थे गया असो तमें आवे कैर बाद 7 चेप्टर जे आपड़े चला वेलो छे उद्विकास इस 7 चेप्टर उद्विकास नो जे छे ए ओल लेडी बाड़े काड़ी नाक्यू छे अर परन्तु नीट मा तो इनो समावेस करवा नोज छे बराबर परन्तु अत्यार से वन्नी एक्जम मा सात्मा नमबर नुचेप्टर आवानू न थी तेज रिते 9 नमबर नुचेप्टर जे छे ए पन बाड़े आडेट करी नाक्यू छे डिलेट करी नाक्यू छे एतला माटे S7 नी एक्जम मा प्रक्रन नमबर 9 पन आवानू न थी तो प्रक्रन नमबर 8 प्रक्रन नमबर 10 बराबर चे आप प्रक्रण नंबर 8 जे छे तो प्रक्रण नंबर 8 माती 3 माक नो प्रश्ण पुछा से बराबर प्रक्रण नंबर 8 माती 3 माक नो प्रश्ण अने 2 माक नो प्रश्ण पुछा से अवस्तो ध्यान मा रग जो MCQ तो खरा ज़े प्रक्रन नंबर 10 जे छे ए मती 3 माक नो प्रश्ण पुछावानों छे MCQ पन खरा त्यार बाद आपड़े नीचे ना इकोलोजी ना स्यक्षन मा जे ए आ इकोलोजी ना स्यक्षन नी वाद करू तो प्रक्रन पंदर थी पला स्टाट करीज पराबर आज ए प्रकरन पन्दर जेए छे, चप्टर नंबर पन्दर, ए चप्टर नंबर पन्दर जेए छे, ए चप्टर नंबर पन्दर माधी त्रोन माक नो प्रश्न पुछावानों छे, औने MC Canoth तो खराज, पराबर, त्यार बाद, तमने जे माणखु आपफामा आवेलू छे, एमा भूल थी, बराबर छे, चवुद मुँ चेप्टर निवसन तंतर जे छे, ए संपुन प्रकरन रद करेलू छे, पण ए माराती लेक्चर मा तेर नंबर नुँ चेप्टर बोलाए गयू छ चताई वे वह बोलू छु के निवसन तंतर चेप्टर जे छे, ए डिलेट करवामा आवेलू छे, नंबर एगनो फरक छे, अजू एक दो छु, प्रकरन नंबर चवुद जे छे, एनो समावेस आपड़े एसे वन एक्जाम मा करवानों न थी, के तमारे तमारी बाडनी एक् इंक्लूड करवामा आवे तो त्यारे ए चेप्टर माथी तमारे MCQ नी एकजम अपनी रहे चेप्टर थियरी बाबाते आटला चेप्टर तयार करवाना रहता नथी एवी जरी ते प्रक्रण नंबर सोड जे छे ए पर बाड माथी कडी नाखवामा आव्यू छे आथि ए बसमा बाड बाबाते करवानों नथी तियरी माथी तैयारी तमारे प्रक्रण नंबर सोड माथी करवानी रहती नथी बराबर हबे तेर माँ चेप्टर ने वात करिया आप्रे तो तेर मुचे चेप्टर जे छे प्रक्रण नंबर तेर सजीवों ने वस्ती जे छे इस पुछा से समझन पड़ी तमने केταιला मार्क माती कया प्रशनौ पुछा वाना चे तो प्रक्रрах नमबर तेर सची अंश्ची वस्ती मांती 2 मार्क न प्रशन 24 मांको पुछा से बरबन प्रक्र नंबर 15 ने वाद करू 3 माक नो प्रश्ण ने बे माक नो प्रश्ण जे छे ए प्रक्र नंबर 15 माथी पुछावानू रेसे अवे तम्हें बदा क्लियर थाई गया हशो पराबर छे बले सारे सिले बस मा ए मारी मिस्टेक छे मारा थी चवुदमू चेप्टर लखाई गयू छे पण हुँ आ लेक्चर माँ कम्प्लेटली तरीके तमने कव छू बले अंदस जे लखेलू हाय ते दरेक विध्याती मित्रों सामड़ीले तो आजे संडे नी जे एक्शाम तोटली नीत नी एक्शाम छे तो नीत नी एक्शाम मा तो एडिट करेलो सिलेबस होय जने भेराबर छे एतो कोई आवेती आवा प्रश्णो पूछे नगी નીટઈ નીએગષામાં ની કેણે અને નીતેગ૫ાનીક્શબ અનીશે . तुम्हें जरापण चिंता कईरा वगर और बीजी बदी चर्चा करिया वगर सीधा सीधा एसे वन नी एक्जाम नी तैयारी करो तो चेप्टर नमबर एक, चेप्टर नमबर बे, चेप्टर नमबर चार आ त्रोन चेप्टर जेचे फर्स उनित ना एमा थी एकपण वस्तु एडिट करवानी नथी दू जुमाचवानू छे, एसे वन नी एक्जाम मा, मार्खु लखाई दों तमने, मार्खु पन कई दों, जेती तमें क्लियर थाई जाओ चेप्टर वन जेचे इमाथी MCQ आउशे औने 2 मार्ख नो प्रश्णो पुछा से संख्या नथी केती एक के बे, बे मार्क ना प्रश्ना जे छे ए चेक्टर वन माथी आउसे त्यार बाद प्रक्रन नमबर बे जे छे, ए माथी चार मार्क नो एक प्रश्ना आउसे औने त्रोन मार्क ना प्रश्ना आउसे, औने एमसी की तो आवान उच्छे त्यार बात प्रक्रन नमबर 4 जे छे एमाथी बे मार्क नो प्रश्न पुछा से औने त्रण मार्क नो पुछा से जो हां वो त्रण यूनिट नो कम्प्लीट करावी जाओ चू प्लीज अने जराग ध्यांती सामपड़ चो प्रक्रन नमबर 1 जे छे सजी ओमा प्रजनन तेमाथी MC की पुछावाना चे औने 2 मार्क नो पुछा से प्रक्रन नमबर 2 जे छे एमाथी 4 मार्क नो पुछा से 3 मार्क नो पुछा से औने MC की पुछा से त्यार बाद प्राजन निक स्वास्थे जे छे एमाथी 2 माक नो प्रश्ण पुछासे औने 3 माक नो प्रश्ण पुछासे औने MC की पुछासे बराबर छे clear थाई गया हसो तमें आवे त्यार बाद सात्मू चेप्टर जे आपड़े चला वेलो चे उद्विकास ए सात्मू चेप्टर उद्विकास नो जे छे ए ओल लेडी बोडे कहडी नाक्यू छे और परंतु नीट मा तो इनो समावेस करवा नो जे छे बराबर परंतु अत्यार ऐस drowned नी एक्झाममा सात्मात नम्बर नुझ चेप्टर आ लवानु न थी तेज रिते नोमात नम्बर नुझ चैप्टर जे छे ए पन बोडे याडेट करी नाक्यू छे डिलेट करी नाख्यू छे, एतला माटे S7 नी एकजाम मा प्रक्राण नंबर 9 पन आवानू न थी, तो प्रक्राण नंबर 8, प्रक्राण नंबर 10, बराबर छे, आप प्रक्राण नंबर 8 जे छे, तो प्रक्राण नंबर 8 माती 3 माकनो प्रश्ण पुछासे, बराबर, प्रक्र का इबाद कोई यू पन खरा ओके ट्यार बाद आपने नीचे न स्यक्षन मगत यृइमं लाध करीं फ्रक्रक्रन पंदर स्य सब्सक्रागर फ्रक्र veto लोग साके 5 ब। फ्रक्र न ल१ाद कर्या स्यर है एमा भूल थी बराबर छे चवुद मुँ चैप्टर निवसन तंत्र जे छे ए संपुन प्रकरन रद करेलू छे पण ए माराती लेक्चर मा तेर नंबर नुँ चैप्टर बोलाए गयू छे छे ताई वह बोलू चुके निवसन तंत्र चैप्टर जे छे ए डिलेट करवामा आवेलू छे नंबर इंग नो फरक छे अजु ए कईदो छु प्रकरन नंबर चवुद जे छे एनों समा वेस आपड़े एसे वन एक्जाम मा करवानौ नथी के तमारे तमारी बाढनी एक्जा आवे तो त्यारे ए चेप्टर माथी तमारे MCQ नी एक्जम अपनी रहे चेप्टर थीरी बाबाते आतला चेप्टर तैयर करवाना रहता नथी एवी जरीते प्रक्राण नंबर सोड जे छे ए पर बाड माथी काडी नाखवा माव्यू छे आती ए चेप्टर नो समाविस्पन आपने अपने अपना सीले बसमा बाड बाबाते करवानो नथी थीयरी माथी तैयारी तमारे प्रक्रण नंबर सोड माथी करवानी रहती नथी बराबर हबे तेर माँ चेप्टर ने वाद करिया आपरे तो तेर मुची चेप्टर जेचे प्रक्रण नंबर तेर सजीवों ने वस्ती जेचे इस संपुन पने राखेलू छे यह मां थी कैपमन वस्तु एडिट करेली नन थी एदले प्रक्रल नमबर 3 सजी ओ और वस्ती जेछे एमाथी 2 मार्क नों प्रश्ण पु庝ा से बराबर छे और विजो जे प्रश्ण जेछे ऐस 6 मार्क नों पु庝ा से समझन पड़ी तमने कितला मार्क माती कया गया प्रश्णों पुछावाना छे तो प्रक्र नमबर तेर सचिवो अने वस्ती माती बे मार्क नो प्रश्णों चार मार्क नो प्रश्णों पुछाशे प्रक्र नंबर 15 ने वाद करू 3 माक नो प्रश्ण ने 2 माक नो प्रश्ण जे छे ए प्रक्र नंबर 15 माथी पुछावानू रेसे अवे तम्हें बदा क्लियर थाई गया हशो पराबर छे बले सारे सिले बसमा ए मारी मिस्टेक छे माराती 14 मू चेप्टर लखाई गयू छे पण हुँ आ लेक्चर मां कम्प्लेटली तरीके तमने कौँ छू बले अंदस ये लखेलू हाई ते दरेक विध्याती मित्रों सामड़ीले तेर मू लखेलू छे एनी जेगे 14 मू आकड़ों वांची लेवानू 14 मू चेप्टर एसे वन एक्जाम मा आवानू नती एनी जेगे तो विध्याती मित्रों चेप्टर नंबर एट जेचे ए चेप्टर नंबर एट मां आपड़े फक्त अने फक्त कैंसर सुदिच तो त्यारे आपड़े चेप्टर नंबर एट मां कैंसर बचिना जे टॉपिक जेचे नशाकारक पदार थो अलकेलोईड वाटेवर धुम्रपान अलकोहौल तेव यूवा वस्था तो आ बधा जे प्रश्णों जेचे जे टॉपिक जेचे ए तमारे करवाना रहता नथी ओ जको छो विज्जाती मित्रों हव्या आपड़े एक नवा चेप्टर दरफ जवान उचे अनी एजे चेप्टर जेचे एचे चेप्टर बायो टेकनोलोजी नुँँछ चे बायो टेक्नोलोजी ना जे बया चेप्टर जे छे ए छे अग्यार अने बार तो आ अग्यार अने बार मूँ चेप्टर जे छे ए बायो टेक्नोलोजी माटे ना चेप्टर छे ए बायो टेक्नोलोजी ना जे चेप्टर माँ एनू वेटेज केतलू छे तो अग्यार मूँ चप्टर जेते मिद्या गे शेप्टर मांति चार मार्कन प्रश्ण पुझ आपनें 4 मादना प्रश् Went би स्पाँट सब्स है . 5 प्रक्न नंबर 11 जियं चैंण। ए माथि प्रक्ना नमबर 11 जे चे, 11 माथी 4 माथ। प्रश्णों जे चे, ए चेप्टर नमबर 11 माथी पुछाए छे अने बे माथ माथ प्रश्णों अनेक MCQ तो खराच। ब्लूप्रिंट विरुद पुछाए तो ब्लूप्रिंट विरुद मां तमारे ब्लाबर छे ब्लूप्रिंट ना प्रश्णों नी पन तयारी राखवानी ओके ख्याल पडि गयों तो चार मराक्नों प्रश्णों जयेँ छे ओग्यार्मा चैप्टर मति पुछाए छे त्यार बाद चैप्टर नंबर 12 जये छे चैप्टर नंबर 12 नुजे जयुने चे बायो टेक्नोलोजी अने तेना प्रयो जयुझ度 नूशे बराबर तो आ बायो टेक्नोलोजी अने तेना प्रयोजनों जेचे ए माथी पन त्रान माकन अने बे मारकन प्रश्णों पुछाए छे बराबर कितला माकन प्रश्णों पुछाए छे? त्रान अने बे तो मुट्टे भागे आ बायो टेक्नलोजी नो प्रयोजन जेछे ये त्रानाक ना प्रश्ण पुछाता होई छे परन्तु एउ थाई शके के ब्लूप्रिंट नो साथ जो थोड़ो गणा फेरफार करिये तो एमाती बेमार्क ना प्रश्ण जेछे ये पुछाई शके एम छे आथि आपणे प्हेला चेप्टन नमबर 12 जेछे ये पूर्णो करीशे औने त्यार बाद चेप्टन नमबर जेछे त्या जई शुआ એम्टो મारे પેલા ચ્ટે નબર અગ્યાર જેછે શરુ કરુવુ પડે પણ અત્યારે ચ્ટે નબર બાર જેછે बराबर एना वीशेर पहला आपने महेती केडाल वीशुँ अने त्यार बाद आपने बायो टेखनोलोजी ना अग्यार मा चैप्टर मा चहीतुँ विद्याति मित्रेटरव नमबर 2 जे ल्बॉल इस प्रस्थ मां मरं जवाब पूछू छे न्यू कोर्स से साथो छे कि खोटो छे तो हां ए साथो छे बरबर आईडिट करेवबस आँ चे चेप्टर साथ नूबर नौ और चाप्टर नूबर चावद जे छे बरबर ए एक जम मा आवानू न नथी बले त्यां लख्यू छे महराती केवाई गऊ चे एको सिस्टम मुँ बोलू छू बराबर चे चावधमू चेप्टर पर नाम तेरमू चेप्टर लोचू तो एटली वस्तु याद राग चो के सात्मू चेप्टर, नौमू चेप्टर अने चौधमू चेप्टर जेछे ए तमारे सेवन एक्जम मा लेवानू नती पन तेरमा चेप्टर जेछे एनू इंक्लूड करवानू रहसे बराबल तेरमा चेप्टर जेछे ए तेरमा चेप्टर नू आपड़े सुखेवाई एनू संपुन उल्लेक जेछे ए आपड़े करवानों रेस्टे माते कोई पन टॉपिक जेछे ए चेंज करियो नथी ओके समझाई गयो त्यार बाद आपड़े एक क्लियर करिये के हाँ चाउद मू चेप्टर जेछे ए तो बोलती एकोसिस्टम बोलू छो नंबर तेरमा बोलू छो ने बोलू छो एकोसिस्टम तो चाउद मू चेप्टर जेछे बराबर छे ए एकोसिस्टम नू छे तो ए चेप नंबर इंग मां बूल थाई छे आथी भले सरे अंदर सिलेबस मां आप्यू छे मैं किदू छे इतला आप्यू छे छताई हूं क्लियर करू छू के तेर्मू चेप्टर जे चे विद्यार्थी मित्रों तमारे एसे वन नी एक्जाम मां करवानू रहसे हाँ पर चवुद्मू चीप्टर करवानू नतई ट्यार बाद हाँ के आसंडे नीत्नी एक्जाम मां चेप्टर हमल करवानू छे, आभविस्द करवानूसर दनसे परबर चे कारण के चेप्टर नंबर 9 जे चे चेप्टर नंबर 9 मा तो नीत मा पुर्ष्टन आवे चे तो आपड़े रही वारे नीत नी एक्जाम राके ली छे आथी अने हाँ के भाई PDF मा जे मुखले लू छे तो सु एज तीस टका सिले बस रत थे गे लो छे तो एज साथू छे हाँ एज साथू छे बदा सब्जेक माटे तमने PDF फाइल कदाच मुखली आपपा मावी हसे जे गुजरात बौर दवारा हमने मुखलवा मावी छे बस अमे एज क कदाच तमारा सुधी पहुंची है शे परबर अथवा तमने चियो कोई डाउड है ना विशे तो आसे वनना एक्जम ना चेप्टर चेप्टर वेटेज विशे आपने चर्चा करी लिदी हवे कोईने डाउड हो जोई ये नाई तमने तमारी पेपर स्टाइल मड़ी गए तो प्लिज ए प्रमाने हवे तैयारी शरू करीदेचो अने रवी वारे नीतनी एक्जाम चे तो नीतनी एक्जाम आए 23 चेप्टर जे चे परबड़ चे इंक्लूड छे ये मां 9 मूपाण चे तो 9 मा चेप्टर नी पाण तैयारी करवानी रहसे चला प्रक्ण नंबर 12 बाय BIO तेकनलोजी इटले जीव। ब्रब्र जीव। ती वस्तु है जीव। धराओतु है तेकनलोजी तेकनलोजी तक्निकी तो Stripe तो कणो उपयोग करवानो जились बायो तेक्न लोजी मां तो जीव भंधरावती वनस्तति ऑने प्राणियों बरब्र चे तो तेमा तकN Mün dengan rec और करीदें जे विएक्सावेली साक जेँ छे ए बायो तेक्नोलोजी छे विदैमृत्र और बायो टेक्नोलोजी ए बायो विदैमृत्या मार्ण सारो एवू एडिशन भार पारती हो तो तेवी ब्राँच वाय टेकनोलोजी छे खेती वाडी मा, वनसपती संकरन मा, प्राणी संकरन मा, नवी जातो विक्सावा मा बराबर छे जे रोगों जे चे निस्तामे लड़वा माटे जे रसी बनावानी चे दवा बनावानी चे तो ए बद्धु प्रयोजन जे चे बद्धी जे प्रडक्ट जे चे तो ए कई ब्रांच थकी तती होई चे बायो टेक्नोलोजी खाते तो आपड़े आ चेप्टर मा आपड़े बायो टेक्नोलोजी नों महत्व सिखवाना चे त्यार बाद खेती वाड़ी मा बायो टेक्नोलोजी कई रीते उप्योगी चे दवा बनावत मा कई रीते उप्योगी चे त्यार बाद वनस्पतियाने प्राणियों मा बायो टेक्नोलो तसकरी सिख्वान आचे जे वो पैटर्न आ त्रोण महत्वनी टुकनों छे जे बेके त्रोण मात मां पुछाई शके बरबर तो बोड माटे पन आच अप्टर बहु सेलू छे एतला माती एकपण मां जबो जुए नैं तो अगार्ना प्रक्राणी वात आपने एह हजी करवानी बाकी छें ये मां मुख्यतवे फूगचे वनसत्ति Member प्राणी उचे तो एनना जनीनंमा रुपांत्रान करीने फेरफार करीने एनों उप्योग करीने प्राणी एनों उप्योग करीने बायो फार्मसिटिकल्स ने जेविक पदार थो ने उद्योगिक्स करे उत्पदन करवा मा आवे छे ये माथी दवाव बनावा मावे छे औने माथी जेविक पदार्थ होजी छे एनु उत्पदन करवा मावे छे बाया टेक्नोलोजी ने उप्योग चिकित सास्त्र एटले के चिकित सास्त्र निदान डॉक्टरे निदान मा परबाचे निदान खेती मा जनिनीक रूपांतरेर प पुष्ण मुल्य उच चुहाई बायो रेमेडियेशन अप्षिस्ट सुधार्णा तथा उर्जा उत्पादन मा थैरु हो छे बायो टेक्नोलोजी ने त्राण जटील संसदन शेत्रों नीचे मुझब चे ब्यमाक मा पुछाई शके वो प्रस्ण बराबर तो आवस्तु याद राखवानू कि आज ये प्रस्ण जे छे ए बेमाक मा पुछाई शके छे कि बायो टेक्नोलोजी ने त्राण जटील संस्दन शेत्रों जणावो बराबर आ आ कितला बेमाक मा पुछाई शके ए वो सवाल छे चल प्रथम सुधारेल सजीव सामान्य तह सुक्ष्म जीव अत् स्वारूप मां स्रेष्ट उत्प्रेरक पूरा पाडवा बराबर ने सु करवानू छे जटील संस्दनों जे छे बराबर बायो टेक्नोलोजी ने मती पहलू कई उच्छे तो सुधारेल सजीव कि बाई ये सजीव वो होय कि जे नामा कोई खामी होय तुरा जनीन मा सुधार सुधारेल सजीव सामानिय तेह सुक्षम जीव सुध उत्से चक न श्वरूप माई प्रवन्ने के शुक्ष्मजीव तेथा सुध उत्से चक नस्वरूपमा स्ट्रेश्ट उत्प्रेरक पूरा पाडवा स्ट्रेश्ट उत्प्रेरक पूरा पाडवा एतले सु के बैई एजी सजीव जेछे एमा सुक्ष्मजीवाने सुध उत्से चको जेछे एयं योग्ययरेते कार्या करी शके, ए माटे एने बिष्ट मध्यम पूरू पड़वानू इने उतं प्रेरक्ना कार्या माटे इदनेरी विद्या नी मदद्थी इस्तितम परिस्तितियू निर्माण करवो इजनेरी विद्या, जिनेटिक इंजिनेरिंग गईया आपरे बराबर छे अपने एक बहुत सारी ब्रांक छे बायोलोजी ने तो जिनेटिक इंजिनेरिंग जे छे एनी मदल थी आपने आ बदल आना उत्से चको जे छे एने शक्रिय करवा माटे नी परिस्थितन सो करवानू निर्मान करवानू के जे थी आपने शक्रिय रिते एनुद पदल मेली शकाई त्री जू अनू प्रवा संसोदन टेक्नोलोजी द्वारा प्रोटीन कार्बनिक सहयो जनोने सुद्धी करण पर अपर के बायो टेक्नोलोजी नी बद्धतिव द्वारा प्रोटीन अने कार्वनिक सायो जनोजी चे आए सुध्ध सोरूपमाँ मिल वी शके आई बायो टेक्नोलोजी ना त्रण जटील संसोद नक्षेतरो छे ओके तो चालावले मनुशेमाँ खास कळेने स्वास्ति ये अन्न उत्पाद नक्षेत्र मां पोतना जीवस्तनी सुधाणा माटे बायोटेक्नोलोजी न उप्यों कई रित्य कराये तियाहीं आपएदुछे प्रथम खेती वालीमा बायोटेक्नोलोजी न प्रहोजुनो तो अन्न उत्पादन वधार माटे त्रण विकल पोजे छे एविचारी शकाये छे प्रथम एग्रोकेमिकल खेती जे अत्याये रिसंटली आजे कंसेप्ट जेचे बहुँ चाली रहो छे आपणे घणी वकत अन्न उत्पादन वधार माटे खुब करवा माँ तो है चे तो पहली पद्धाती एग्रोकेमिकल पद्धाती सेकंड कार्बनिक खेती ओर्गेनिक खेती आप्रेम कई चे अन्ने त्री जू जनेनी किदनेरी पाको आधरित खेती जनीनमा सुधरालावी ने पाकोनी नवी ज पद्धातो विक्सावीने वधुत पद्ध मेलवी शकाई एमाटेनी पद्धती परबर तो त्रोन पद्धती याद राख्वानी चे एक एग्रोकेमिकल पद्धाती सेकंड ओर्गेनिक कार्बनिक केती अन्ने त्री जू जेचे जनीनीक इदनेरी पाको आधरित परबर जन निनमा सुधार्णा करीने बाद एन पाको विक्सावानी पद्धती चाल त्यार बाद आपड़े आगर जईये हर्यारी करांती थी त्राण गणो अन्न पुर्वठ्ट पूरो पाड़ी सकायो छे आपने एक सवाल एने याद राखवानू परंतु ते वत्ती जती मानो वस्ती माटे केवो छे ओ पुर्तो छे जेकली वस्ती वदे एकलु उत्पादन प्र वधरू उपडे ने वधरानो उत्पादन मात्र सुधारेली पाक नी जातियोना उप्योग अलेज नही परंतु कुषण व्यवस्तापनना महावरा अने एगरोकेमिकलना लिधेज छे आम छता विकस्ता विश्वोमा एगरोकेमिकलना उप्योग खेदूतो माटे केवो छे खुब खर्चार छे तेमच परंपरागत सवर्दन उप्योग द्वारा वर्तमान जातियोना पाक उत्पादन मा वधरो संबव नथी शुको एवो वेकल्पीक रस्तो छे के जमा आनुवंशिक माहितीन उप्योग करीने खेदुत पोताना खेतरो माती वधारे उद्पादन प्रापत करी शके सु एवो कोई रस्तों छे के जिना द्वारा खातोरो तेमाज रशायाणों नुन्तम उप्योग करीने तेना द्वारा परियावरण पर उभाथता हानी कारक प्रभावने कटाडी शकाई जनीन परिवर्तेर पाकोन उप्योग एक मात्र शक्किय उकेल छे एतले के पई जेतलू प्रोडक्शन वदे छे जेतली वस्ती वदे छे एतलू उदपादन पण तो करूँ पड़े बराबर अनि ए उदपादन वधर्वा माटे दरेक खेतने एग्रोकेमिकल जेजे एग्रोकेमिकल उप्योग प्रवर्तमान समयेमा वारम वार करी शकाई नहीं अनि एनना ती उदपादन वधरी शकातू न ती करने के टलू कॉसले छे आती दरेक खेदू ता प्रिफर करी शके नहीं जनेनिक माहीतिनो उप्योग द्वारा रवने खेदू तो जेजेए आ धाको विसे नहीं जनेनिक माहीती प्राप्ता करी होलका तो तौन दरेक आतर घ्रोकेमिकल वधर्वा माटे हानी कारक रशान वापरवना कारणे जमी नीचे फंटु प्रतासे घटे जेचे येना थी पन आपड़े छुटकारों मेलवी शक्या अने जनीन परिवर्ते तो पाको नोप्योग एक मात्र शक्या उकेल छे के आबदा परिस्तितनों उकेल लावा माटे शो करवू पड़े तो वनस्पतिना जनीनों मा फेर खाल लाविये जे पाको जे छे तेना अने एवी जातों उछे रिये के जे थी आबदी परिस्तितनों म કેવી વનસપતીઓ કેવે બેક્ટેર્યા , ફોક , તેમમાજ પરાન્યવે के जञेने कुत्त्र मृत्य बृत है बृत कि नदे Annika सबस्रां exhaust हो इनकर ते हो ऊंतधाूं बढ़र्बर बृतय क में वहाले हो मापनी निल्यक बारियेंजिव सबस्त करा देली तो disposition अवा पर अलये वहाले हो, अन्मी च्पाएवितिम लाघ्री हो ह्युते वनस्पतियों, बैक्टेरिया, फोक, प्राणीयों के जनना जनीन को त्रिम रित्य परिवर्तन करवा माव्या छे जनने सुकेवा आई जनीन परिवर्ति सजिवों जिनेटिकली मोडिफाई अर्गिनेजम GMO GM, जननीन परिवर्ति वनस्पति नोप्यों, गणा बदा प्रकारे लाब दाई, छे अनेने जननीक रुपान तरन आपले कणा विशक्या छे ओके, हवे आपड़े GMO वनस्पति विशे, नेक्स्ट आगर ना लेक्चर मा जोश्यू, विद्याति मित्रों, एक्जाम बाब बते कोई पन प्रश्ण होई, तो तमें विना संकोचे पुछी शकोचो, अने एक्जाम नी फूल तैयारी सास ते करजो, माड़कु तमने आप पिद्धों छे, हजू पन कहुचू, चैप्टर नंबर 13, से 1 मां इनिक्लूड छे, चैप्टर नंबर 14, ए से 1 मां इनिक्लूड नथी, ओके, विद्याति मित्रों, आज जिवाई पर तमने कोई प्रश्ण होई, तो तमें पूछी शकोचो, अने प्रश्ण होई, तो तमें